नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर Khoj Khabar कार्यक्रम। देश में कोरोना अपना कहर ऐसे बरपा कर रहा है कि रोज रोज हम अपने प्रियजनों को खोने की खबर से आहत होते हैं। हम आहत होते हैं कि हमारे अपने भारतीय नागरिक न सम्मान से जी पा रहे हैं और न सम्मान से उनका अंतिम संस्कार हो रहा है। इसी बीच देश में कई राज्य भीषण तूफान को झेल रहे हैं। इस तमाम आपदा के भीतर, उसके बीच में सरकार क्या कर रही है कि हमारी जरूरी चीजों को और महंगा कर रही है। हम आपको बता दें कि मई से लेकर अभी तक नौ बार पेट्रोल और डीजल की कीमत बढ़ चुकी है। पिछले साल से अभी तक पेट्रोल बढ़ा है बाईस रुपए निन्यानवे पैसे, डीजल बढ़ा है बीस रुपए तिरानवे पैसे और इसके अलावा सरकार पूरी तरह से नदारत है, कहीं से भी कोई हस्तक्षेप नहीं कर रही, जबकि इलाहाबाद हाई कोर्ट समेत तमाम जो हाई कोर्ट हैं वह बोल रहे हैं कि देश की सरकारों ने जनता को राम भरोसे छोड़ दिया है। इलाहाबाद हाई कोर्ट यह कहने पर मजबूर होता है कि ग्रामीण भारत को, ग्रामीण उत्तर प्रदेश को आपने राम भरोसे छोड़ दिया है, वहां लोग जिस तरह से मर रहे हैं वह बहुत ही दर्दनाक है। आज हम आपको सैर कराएंगे जहां प्रधानमंत्री और उनका पूरा मंत्रिमंडल सैर करना चाहता है। देश की राजधानी दिल्ली में नई संसद बन रही है, प्रधानमंत्री का नया घर बन रहा है और भी बहुत कुछ बन रहा है। आइए आपको ले चलते हैं उन इलाकों में जो इस ड्रीम प्रोजेक्ट, जो प्रधानमंत्री का ड्रीम प्रोजेक्ट है, उसकी वजह से नेस्तनाबूद होंगे, ढहा दी जाएंगी तमाम इमारतें। वे इमारतें आखिर क्या हैं, कौन सी इमारतें हैं और वहां पर फोटो खींचना, वीडियो खींचना आखिर क्यों मना किया गया है। हम चलते हैं आपके साथ शास्त्री भवन, उद्योग भवन, पूरा का पूरा राजपथ, जहां पर इस समय जबरदस्त खुदाई का काम चल रहा है। हमारे जो राष्ट्रीय आर्काइव्स हैं, नेशनल म्यूजियम है, सब कुछ सेंट्रल विस्ता नाम के इस प्रोजेक्ट के जरिए खत्म किए जाएंगे और वहां बनेगी बिल्कुल दूसरी ढंग की इमारत, चमचमाती हुई। और वह सब चल रहा है उस समय जिस समय कोरोना ने अपना कहर भारतीय नागरिकों पे भयानक रूप से बरपा कर रखा है। लोग मारे जा रहे हैं, मरने वालों की रफ्तार लगातार, उनका जो ग्राफ है वह बढ़ रहा है। इस बीच देश की राजधानी दिल्ली में मजदूर काम कर रहे हैं। हमने कोशिश की बहुत से मजदूरों की फोटो लेने की, हमने कोशिश की कि हम उनके पास जाकर बात कर सकें।
लेकिन यह संभव नहीं है, क्योंकि मोदी सरकार यह नहीं चाहती कि आप करीब से देख पाएं कि जो मजदूर काम कर रहे हैं वे किन परिस्थितियों में काम कर रहे हैं। बहुत सी खबरें आ रही हैं छन छन कर कि जो मजदूर काम कर रहे हैं उन्हें भी कोरोना हो रहा है, वह मारे जा रहे हैं। लेकिन कहीं से भी इस पे रिपोर्ट करना, आपके साथ सच को साझा करना इस समय संभव नहीं है। वह भी तब जब देश का जो पूरा विपक्ष है, तमाम राजनीतिक दल हैं, वे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से इस बात के लिए बार-बार रिक्वेस्ट कर रहे हैं, उन्हें कह रहे हैं, प्रधानमंत्री जी देश भीषण आपदा में है, इस समय आप नई संसद और अपना नया घर बनाना यह शौक छोड़ दीजिए, यह जो पैसा है वैक्सीन में लगा दीजिए। लेकिन हम पाते हैं कि देश की राजधानी में हजारों की संख्या में पेड़ कट रहे हैं, मिट्टी काटी जा रही है और हम उस इलाके में भी पहुंचे जहां से यह मिट्टी काट कर जो गड्ढे खोदे जा रहे हैं वे कहां फेंके जा रहा है। आइए हम चलते हैं यमुना खादर की तरफ। यह इलाका है दिल्ली का, यमुना से सटा हुआ। यहाँ पर पिछले चार महीनों से टनों टनों मिट्टी डाली जा रही है। यह मिट्टी निकाली जा रही है प्रधानमंत्री के नए आवास, नई संसद को बनाने के लिए। वहां से ले जाकर यह कंपनियां डंप कर रही हैं इन झुग्गियों के पास। यहाँ बहुत बड़ी संख्या में लोग रहते हैं जो काश्तकारी करते हैं, छोटी खेती करते हैं, नर्सरी चलाते हैं और सालों साल से यहाँ रह रहे हैं। यह मिट्टी डालने की वजह से बड़े पैमाने पे झुग्गियां उजड़ गई हैं, उजाड़ी गई हैं और उनका जीवन इस समय नई संसद, प्रधानमंत्री के नए घर की वजह से संकट में है। उन्हें पता नहीं चल रहा कि उन्हें जो खांसी आ रही है वह खांसी कोरोना की है या वह खांसी जो मिट्टी डाली गई है उसकी वजह से। इस समय हम खड़े हैं यमुना पुश्ते में। यहाँ पर चारों तरफ से मिट्टी डली हुई है और यह मिट्टी चार महीनों से कम से कम डल रही है। नई संसद जो मोदी बना रहे हैं वहाँ से मिट्टी उठाकर एलएनटी वाले यहाँ मिट्टी डाल रहे हैं। यहाँ से झोपड़ियाँ हट गई हैं। यहाँ पहले ही से कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था, उसके बाद जो मिट्टी पड़ी है, यह मिट्टी के ढेले थे बड़े बड़े, यहाँ पर मिट्टी डाल के गए थे, जिसे यहाँ के ग्रामीणों ने पाटा। कोरोना काल है और साथ ही साथ जिस तरह से इस समय बारिश का मौसम हो रहा है, बारिश की आशंका है, उसमें सब लोगों का कहना है कि बड़े पैमाने पर जो झुग्गियां हैं वहाँ पे रहने वालों के लिए बहुत ही मुश्किल होने वाली है।
ये मिट्टी मैम संसद भवन जो नया बनना है उसका बेसमेंट की खुदाई हो रही है, वहाँ से मिट्टी आई है और ये एल एन टी वालों ने डलवाई है। ये चार ये मैम और लगभग हो गए चार महीने चार महीने से डल रही है, जनवरी से शुरुआत हो गई थी।
ये कितने दिन से डल रही है? तो ये यमुना पुश्ता है, कितनी दूर तक मिट्टी है यहाँ पर?
यहाँ पर मैडम कम से कम 500 मीटर की लंबाई चौड़ाई मिट्टी पड़ी हुई है।
इससे क्या दिक्कत है?
इससे दिक्कत है मैम बच्चों के लिए आने जाने में, बच्चों के लिए, सभी के लिए धूल मिट्टी की बहुत प्रॉब्लम है। यहाँ पर दिल्ली सरकार अपना नहीं कोई पानी छिड़कवा रही है इसको मिट्टी को दबाने के लिए और झोपड़ियों को तोड़ने तोड़ने के लिए ये लोग मिट्टी डलवा रहे हैं। यहाँ पर एक गड्ढा था, यहाँ पर बहुत सारी झोपड़ी उन्होंने तोड़वा भी दी हैं। झोपड़ी थी वो उनके, उन्हें भी बहुत प्रॉब्लम हो रही है इससे।
मीडिया पर हमले कोरोना काल में भी बदस्तूर जारी हैं। हम आपको ले चलते हैं उत्तर पूर्व के एक ऐसे राज्य मणिपुर की तरफ, जहाँ पर एक पत्रकार पर और एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट पर NSA राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के तहत मामला दर्ज किया गया। वजह, उन्होंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट डाली थी। जो पोस्ट डाली वह भाजपा से संबंधित थी। और आप देखिए कि एक पोस्ट पर, क्योंकि वो भाजपा के नेता के ऊपर टारगेट थी, जिस तरह से पूरे के पूरे मणिपुर को भाजपा ने गौमूत्र और गोबर में लीपने की कोशिश की है, प्रचार प्रसार किया है, उस पर एक व्यंग कसा था। इस पर हम और आप दो राय हो सकते हैं कि किसी मौत पर, क्योंकि भाजपा के वहां पर जो लीडर थे, जो प्रेसिडेंट थे मणिपुर के, उनकी कोरोना से मौत हुई थी। इसके बाद पत्रकार किशोर चंद वांगखेम ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट डाला था। उन्होंने कहा था कि इससे यह साबित होता है कि गौमूत्र और गोबर कोरोना से बचा नहीं सकते। इसी तरह का एक पोस्ट डाला था राजनीतिक एक्टिविस्ट इर्नेद्रो ने। इन दोनों को गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार करने के बाद इनके ऊपर लगाया गया NSA जैसा खौफनाक कानून। यह पूरा मामला बताता है कि मणिपुर सहित पूरे के पूरे उत्तर, पूर्वोत्तर भारत में किस तरह का खौफ का माहौल तारी किया जा रहा है। इस मामले में हमने बात की मानवाधिकार मामलों के वकील ओनिल से। उन्होंने बताया, आप खुद सुनेंगे कि किस तरह से मणिपुर की जो पॉपुलेशन है, जो जनसंख्या है, वह पूरे भारत की महज चार फीसदी है। NSA और यूएपीए के मामले जो पूरे भारत में लगाए जाते हैं, इसका तीस फीसदी से अधिक वहां की जनता पे लगाया गया है। आखिर ऐसा क्यों हो रहा है?
NewsClick में ओनिल आपका uh, स्वागत है। Welcome to NewsClick. हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि अभी जो जर्नलिस्ट के खिलाफ NSA लगा है, राष्ट्रीय सुरक्षा कानून लगा है, उनको गिरफ्तार किया गया है किशोर चंद्र को और पॉलिटिकल एक्टिविस्ट इर्नेद्रो को, आ, उस, उनके बारे में थोड़ा सा बताइए। और मणिपुर में ऐसा डर का माहौल, एक सिंपल सोशल मीडिया पोस्ट पर NSA लगना, इनको पहले भी निशाने पे लिया था, ये गिरफ्तार थे, फिर बाद में इनको जमानत मिली, बाहर आए। क्या चल रहा है मणिपुर में?
सी मणिपुर तो अभी ये बीजेपी का रेजिम में बहुत तंगा मारा है क्योंकि most particularly any people who dissent who voice against the system like the uh, like uh, any complaint I would say against if you talk about uh, that is and after all Manipur is around 60% Vaishnava population, the Hindu population. So that also matters a lot. At the same time, politically, uh, the problem is that uh, we we uh, uh, अभी सब uh, मोदी का बारे में सब कॉपी करा है इम्फाल में मणिपुर में। So every action in north is happening, Manipur also happening. Uh, but unfortunately, in the last five years of Modi, there are about uh, 5,128 cases in India under the UAPA again, and sedition is around 229. But amongst the oldest number, Northeast comprises of uh, only 4% of the Indian population, but the entire 5,128 cases plus 229 sedition cases in India, Northeast has almost uh, 33% of it. <clears throat> So imagine the number of the sedition, the number of the NSA charges, the UAPA charges uh, in uh, in combined with Manipur, Assam, uh, Tripura, and uh, uh, Tripura and uh, and Arunachal. <clears throat> So um, the, the most hotspot hotspot uh, uh, states in Northeast में Manipur and Assam is the hotspot and and Tripura as well, because
ये बता हाँ ये बताइएगा कि ये जो अभी केस हुआ है किशोर चंद्र के ऊपर the way NSA लगाया गया है, उनका पोस्ट क्या था, आपने देखा था?
mm-hmm. Mm.
Have you seen that post,
Post, yeah,
the social media post?
yeah, yeah. I saw it. See, that's the issue of the cow dung, cow urine is already narrated. Very good thing by the BJP regime, you know, which is very uh, good for health and this and that. It can cure the COVID. But uh, a little bit of the Kishore Chand and uh, Irendro is that timing is a little bit problem because they said when someone died, you know, in the cultural aspect also, that, that is why some clashes is there in the uh, at, at the ground, I would say, in, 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 in Manipur. Because if it is something else which is not happen, any person died or something, that is okay. Uh, but yet it may not be okay also because you never know the BJP regime. क्योंकि बारे में ये uh, ये एक आदमी तो uh, मर गया उसके बाद में जोक किया तो uh, हमारा कल्चर भी अच्छा नहीं है। सो uh, इसकी थोड़ा कंफ्लिक्ट है but in terms of the what they say no problem at all. It's not a sedition. It's, it's nothing to do with uh, ये NSA and all. NSA तो बहुत बड़ा क्राइम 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 का है ये तो या बट बट ये बीजेपी ने बोला है पहले बहुत सोशल मीडिया में ये काउ यूरिन और ये काउ डंग ये बहुत अच्छा है ये कोविड क्योर के लिए बहुत why not they are not arrested again because they are uh, they are spreading false news uh, to to the entire population of India.
hmm hmm hmm.
Uh, so but
तो क्या वहां पर मणिपुर में पत्रकारों के ऊपर, सोशल एक्टिविस्ट के ऊपर इस तरह के केसेस का एक थ्रेट बना हुआ है?
बहुत है। uh, uh, क्योंकि मैं uh, बोल रहा uh, क्योंकि ये असम मणिपुर ये हॉटस्पॉट है इसका uh, ये <coughs> जर्नलिस्ट और ह्यूमन राइट्स डिफेंडर्स में uh, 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 ये uh, ये ड्राकोनियन लॉस स्लैप किया। मणिपुर में last time when I document is almost more than uh, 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 in the last five years, I would say when uh, since BJP comes to power in Manipur, at least uh, 30 to 40 journalists and uh, and and human rights defenders तो uh, human rights activists तो में कितना है बहुत है uh, uh, ये तो I think more than 60 70 uh, so is there. So in a very small population, if you look into the density wise, is very high, you know, and uh, like uh, क्योंकि सिक्किम में तो uh, बहुत peaceful है, बहुत छोटा है, but no no cases come, one or two cases are there. Uh, but, but uh, uh, मणिपुर तो small population है, uh, so इसके लिए हम ऐसे main notice का perspective देना भी चाहिए, क्योंकि so हमारा population notice तो four four uh, nearly four percent of the India population. So इधर में 34% of all the UAPA is here. So just imagine, imagine the uh, in 4%, 34% comes, then, you know, it's, it's, it's extremely high actually in the in the global level, not only India level का global level का बारे में uh, बात करें तो ये बहुत ज्यादा है. So इसकी इसकी बात या
बहुत ज्यादा है। जी जी। इसी तरह का एक मामला सामने आया उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थनगर डुमरियागंज से। वहां पर एक युवा पत्रकार हैं अमीन फारूकी, उन्होंने वहां पर कुछ घोटाले साफ, सामने लाए थे। उन्होंने रिपोर्ट किया था कि किस तरह से वहां के जो भाजपा के विधायक हैं, जो बाकी और नेता हैं, वह क्या गड़बड़ी कर रहे हैं। कुछ कोरोना से संबंधित गड़बड़ियों के बारे में उन्होंने अपनी रिपोर्ट सामने लाई थी वो। और उसके बाद आप खुद देखिए यह वीडियो, किस तरह से पुलिस की मौजूदगी में भाजपा के यह गुंडे
पत्रकार को मारते हैं, पीटते हैं और उसके बाद उन्हें लॉकअप में रख दिया जाता है। सवाल यह है कि जब योगी आदित्यनाथ देश की राजधानी दिल्ली आते हैं, नोएडा में जाके संवाददाता सम्मेलन करते हैं, वहां पर वह बार-बार बताने की कोशिश करते हैं कि सच को छुपाया नहीं जा रहा, लेकिन हम जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में वे कोशिश कर रहे हैं लाशों को छुपाने की, वह कोशिश कर रहे हैं गलत आंकड़े देने की मौतों की, और साथ ही साथ उन पत्रकारों पर भी हमला हो रहा है जो पत्रकार छोटे या बड़े भ्रष्टाचार के मामले, गड़बड़ियों के मामले हमारे सामने ला रहे हैं। NewsClick की पूरी टीम के साथ हमारी कोशिश है कि इस दौर में जहां पर लाशों पर कारोबार हो रहा है, लाशों पर राजनीति हो रही है, पॉजिटिव थिंकिंग करने के बारे में हमें समझाया जा रहा है, उसमें हम सच को जिंदा रखें, पूरी निर्भीकता के साथ सच को आपके सामने लाएं। इसके लिए हमें ज़रूरी है आपका सहयोग। हम चाहते हैं कि आप सच को सामने वाली लाने वाली हमारी रिपोर्ट्स देखें, दूर-दूर तक पहुंचाएं, ताकि सच जिंदा रहे इस भीषण आपदा के दौरान।